Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी first poem my mother at sixty six की summary एंड कुछ important question and answers. So let's begin with summary. ये summary में मैं आपको बताने से पहले एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ कि ये पोम किस बारे में। ये पोम एक बहुत ब्यूटीफुल रिलेशनशिप है एक मदर एंड डॉटर के बीच में। जो मदर हैं वो खुद पोएटेस हैं इस पोम की। वो अपने घर आई हुई है कुछ दिन के लिए और अब वापस जा रही हैं कोचिन एयरपोर्ट पे। और वो जब रास्ते में जब एयरपोर्ट जा रही होती हैं, घर से एयरपोर्ट जा रही होती हैं, तो रास्ते में अपनी मॉम को सोते हुए कार में उनकी मॉम शायद सो जाती है थोड़ी देर के लिए, देखती हैं कि जो उनका मॉम का फेस है वो बिल्कुल ओल्ड हो चुका है, झुर्रियों वाला हो चुका है एंड जो उनकी एज है sixty six years of age, उतनी वैसा ही उनका फेस भी लग रहा है। और कहीं ना कहीं उनके दिल में डर आ रहा है कि उनकी मॉम की जो एज है काफ़ी बढ़ गई है और इस वजह से कहीं उनकी डेथ ना हो जाए। तो इतने नेगेटिव थॉट से डिस्ट्रैक्ट होने के लिए वो जब पोएटेस विंडो के बाहर देखती हैं तो देखती हैं यंग ट्रीज़ उन्हें दिख रहे हैं जो कि इतने फ्रेश दिख रहे हैं, यंग बच्चे दिख रहे हैं जो अपने घरों से बाहर निकल के आ रहे हैं जो कि इतने एनर्जेटिक हैं, फुल ऑफ लाइफ हैं, जो एग्जैक्टली ऑपोजिट है उनकी मॉम से और उनकी मॉम के फेस से, जो कि एक डेड बॉडी जैसा फेस दिख रहा है। वो हैं तो अलाइव पर फेस से इतनी ओल्ड हो चुकी हैं कि वो डेड बॉडी जैसी दिख रही है। तो फाइनली पोएट एयरपोर्ट पहुंचती हैं एंड वो अपनी मॉम को कहती हैं सी you soon अम्मा, मैं तुमसे फिर मिलूंगी, और फिर स्माइल करती हैं तीन बार, जिसका मतलब ये होता है कि वो रियलाइज़ करती हैं कि उनकी मॉम ओल्ड हो गई है। लेकिन इस रियलाइजेशन के बाद वो अपने आप को बहुत ब्रेव बनाती हैं कि नहीं, मेरे पास एक उम्मीद है, एक होप है कि मैं अपनी माँ से फिर से आके मिलूंगी। और फाइनली वो होप करती हैं, उम्मीद करती हैं कि मैं आऊँगी और अपनी माँ से ज़रूर मिलूंगी और उनकी डेथ नहीं होंगी, वो अलाइव रहेंगी। सो, यहाँ पे हमारी पोम होती है finish. So let's begin with the summary now. The poem, in this poem, the poet in this poem describes her mother. तो जो पोएट है इस पूरी पोम में किसको डिस्क्राइब कर रही है, किसके बता बारे में बता रही है? अपनी मदर के बारे में। She says that she is sixty six years old और बताती हैं कि उनकी मॉम की एज कितनी है, sixty six years old की है वो, and looks very weak and old. और क्योंकि वो इतनी ओल्ड है, इतनी बड़ी उम्र की है, वो बहुत वीक दिखती हैं और काफ़ी बूढ़ी दिखती हैं। When the poet was returning from her parents' home and was on the way to the airport, her mother was accompanying her. तो जब पोएट जो है एयरपोर्ट जाती है, माँ पेरेंट्स के घर से एयरपोर्ट जाती है, तो रास्ते में कार में उनको कौन अकॉम्पनी करता है, कौन छोड़ने चलता है? उनकी mom. She notice her mother who was sitting with her at the back seat of the car. तो उन्होंने अपनी मॉम को नोटिस किया जो कि पीछे वाली सीट पे दोनों माँ और बेटी बैठे हुए हैं, और उन्होंने अपनी मॉम के फेस को नोटिस किया। कब नोटिस किया? जब उनकी मॉम सो गई थी गाड़ी में थोड़ी देर के लिए।
She was sleeping with her mouth wide open, और उनका मुंह कैसा था सोते वक्त? ओपन था, खुला हुआ था। Her face was of the colour of ash. Ash क्या होती है? राख, जली हुई राख, काला ब्राउन अजीब सा। तो उनका जो फेस था उनकी मॉम का, वो कैसा दिख रहा था? ऐश जैसा, राख जैसा उनका फेस दिख रहा था। It looked lifeless. इसका ये मतलब है कि वो लाइफलेस यानी बेजान दिख रही थी बिल्कुल। This very thought disturbed her so much that she diverted her mind and looked outside the car. तो ये जो इतना आ, मतलब अजीब सा नेगेटिव थॉट था अपनी माँ का, इतना मुंह फेस वैसे देख रही थी जो कि बिल्कुल राख जैसा दिख रहा था, लाइफलेस डेड बॉडी जैसी दिख रही थी, तो उनको ऐसा लग रहा था कहीं मेरी मॉम की डेथ ना हो जाए, तो वो डर रही थी बेसिकली। तो इतने नेगेटिव थॉट को थॉट से डिस्ट्रैक्ट होने के लिए वो अपनी कार के विंडो के बाहर देखने लग गई। She saw the trees by the road side which seemed to be running. तो उन्हें क्या दिखे? यंग फ्रेश ट्रीज दिखे जो हरे भरे खिले हुए थे, बिल्कुल फ्रेश लग रहे थे, वो भागते हुए दिख रहे थे। भागते हुए का मतलब क्या है यहाँ पे? स्प्रिंटिंग। इसका मतलब ये होता है जब हम फास्ट मूविंग व्हीकल या किसी फास्ट मूविंग कार में होते हैं और हम विंडो के बाहर देखते हैं तो जो भी चीज़ें हमें दिखती हैं वो पीछे की तरफ स्पीड में छूटती हुई दिखती हैं। जैसे मैं बैठी हूँ, बहुत सारे लाइन, पूरी लेन पूरी ट्रीज से भरी भरी हुई है, तो जब मेरी गाड़ी तेज़ चलेगी तो सारे मुझे ट्रीज पीछे की तरफ छूटते हुए दिखेंगे, वो कहते हैं, उसे हम स्प्रिंटिंग कहते हैं। तो ये जो चीज़ देखी उन्होंने वो बिल्कुल ऑपोजिट थी अपनी मॉम से, क्योंकि मॉम कैसे दिख रही थी? बिल्कुल डेड, लाइफलेस, और उतनी स्पीड में ट्रीज बहुत फ्रेश थे और पीछे की तरफ क्या कर रहे थे? छूटते जा रहे थे। तो दोनों चीज़ें बहुत ऑपोजिट थी उनकी मॉम के फेस से। There were young children running into the playground. All this symbolized life, energy and happiness in contrast to the mother's appearance. और क्या दूसरी चीज़ दिखी उनको विंडो के बाहर? उनको छोटे यंग बच्चे दिखे जो प्लेग्राउंड की तरफ खेलने के लिए भाग रहे थे अपने घरों से निकल निकल के। तो यंग बच्चे कैसे होते हैं? फुल ऑफ लाइफ, एनर्जेटिक, उनका फेस, उनकी स्किन कितनी फ्रेश होती है, ग्लो कर रही होती है बच्चों की स्किन। तो ये सारी चीज़ें क्या सिंबलाइज कर रही हैं? ये सारी चीज़ें सिंबलाइज कर रही हैं लाइफ की, जिनमें जान है, जिनमें एनर्जी है और जिसमें हैप्पीनेस है। और ये तीनों चीज़ें कंट्रास्ट में थी, यानी ऑपोजिट थी उनकी मॉम की, क्योंकि बच्चों में बहुत फुल ऑफ लाइफ होते हैं, फुल ऑफ एनर्जी, बहुत खुश थे। एग्जैक्टली ऑपोजिट उनकी माँ की, जो कि बिल्कुल लाइफलेस दिख रही थी, उनमें एनर्जी नहीं थी, एज के लिए हिसाब से बिल्कुल वीक हो गई थी और हैप्पीनेस नहीं थी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं दुखी थी कि मेरी बेटी जा रही है आज एयरपोर्ट पे और फिर पता नहीं कब आएगी, कितने दिन बाद आएगी, तो वो अनहैप्पी थी। When she reached the airport, she again looked at her ailing mother, who looked old and dull like the weak moon in the winter season. तो जब वो एयरपोर्ट पहुंची तो उन्होंने फिर से अपनी मॉम को देखा पीछे मुड़ के एक बार। तो अगेन उनकी मॉम का फेस कैसा लग रहा था? बहुत वीक लग रहा था। कैसे? विंटर सीजन में जो मून होता है उस जैसे। और उनकी मॉम कैसे लग रही थी? एलिंग, यानी बहुत वीक लग रही थी।
अब विंटर सीजन का मून कैसा होता है? जब विंटर सीजन खत्म होने वाला होता है तो जो मून होता है वो क्लियरली नहीं दिखता, जो bright moon, clear moon clearly नहीं दिखता। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर फॉग आ जाता है, धुंध आ जाती है। तो मून धुंधला धुंधला यानी कि बहुत ही फॉगी फॉगी दिखता है, क्लियर नहीं दिखता। एग्जैक्टली उसी तरह उनकी मॉम का फेस भी लग रहा था लाइक लेट विंटर्स मून, यानी कि उनकी मॉम के जो फेस में जो यंग अडोलेसेंस का जो चार्म होता है, जो ग्लो होता है, जो ब्यूटी होती है, वो सब खत्म हो गई है और ढल गई है। किस जैसे? एक फॉग जैसे, क्योंकि उनके फेस पे पूरे रिंकल्स आ गए, बुढ़ापा आ गया और उनका फेस बिल्कुल ऐश यानी राख जैसा दिख रहा है। The poet was surrounded by the same fear that she had during her childhood, the fear of losing her mom. तो बचपन में शायद पोएट कुछ दिनों के लिए शायद अपनी आगे फर्दर स्टडीज़ करने के लिए अपनी मॉम से शायद बिछड़ गई थी, शायद शायद कुछ दिनों के लिए दूर हो गई थी। तो उनके दिल में वही बचपन वाला जो डर था अपनी माँ से बिछड़ने का, वो सेम फीलिंग उधर एयरपोर्ट पे खड़े होके भी आ रही थी कि बचपन में भी मुझे ऐसा ही डर खाया था कि मैं अपनी मॉम से अलग हो रही हूँ, दूर जा रही हूँ, कुछ दिन के लिए वो शायद चली भी गई थी। तो सेम डर अभी उनको वहीं पे आ रहा था क्योंकि एयरपोर्ट पे खड़े होके वो अपनी माँ से बिछड़ रही थी, यानी कि अपार्ट हो रही थी, दूर जा रही थी कितने दिन के लिए और ये भी नहीं पता कि वापस कितने दिन बाद आएंगी। She thought that maybe this was the last time that she saw her mother alive. और साथ में उनके दिल में एक ऐसा ख्याल आ रहा था कि ये शायद आखिरी बार है जब मैं अपनी मॉम को यहाँ देख रही हूँ, क्योंकि उनकी एज इतनी ज़्यादा है, इतनी ओल्ड और इतनी वीक है, इनको इतनी केयर की ज़रूरत है और उनकी केयर करने के लिए कोई है नहीं। तो शायद कहीं ऐसा ना हो कि जब मैं दोबारा हूँ तो मैं अपनी माँ को अलाइव या ज़िंदा देख ही नहीं पाऊँ, हो सकता है उनकी शायद डेथ हो जाए। तो इस टाइप का डर का जो फीलिंग है, इनसिक्योरिटी अपनी माँ को लेके, वो उनके दिल में आ रही थी। Her mother was about to die, but then she tried to come out of the sadness and she smiled at her mother. तो बेसिकली उनकी एज इतनी थी कि वो शायद कभी ना कभी उनकी डेथ हो ही जाती, पर इतनी सैडनेस, इतने दुख और इतने डर वाली फीलिंग से बाहर आने के लिए उन्होंने कुछ नहीं बोला अपनी माँ से, सिर्फ स्माइल किया और बहुत वाइडली उन्होंने स्माइल किया। She said that soon she would see her again. तो उन्होंने अपनी मॉम को बोला I will see you soon अम्मा। वो अपनी मॉम को अम्मा कहती थी और कहती थी कि मैं तुम्हें फिर से मिलूंगी, आऊंगी मैं। The poet wanted to be with her mother again and did not want to lose her. तो पोएट चाहती थी कि वो अपनी मॉम के साथ ही रहें और उन, अपनी माँ को कहीं खो ना दे, कहीं उनकी माँ की डेथ ना हो जाए। और वो चाहती थी कि उनसे, उनके साथ रह के वो उनकी इस एज में केयर करें, टाइम स्पेंड करें अपनी माँ के साथ। लेकिन शायद उनकी हो सकता है कुछ काम या कोई ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी जिसकी वजह से उनको जाना ही पड़ा। और स्माइल करके इस उम्मीद के साथ कि वो फिर से आएंगी, अपनी मॉम से मिलेंगी और उनकी मदर की डेथ नहीं होगी, वो वहाँ से चली जाती है।
सो आई होप आपको summary अच्छे से समझ आई होगी, क्योंकि अब हम important question and answers discuss करने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है what is the kind of pain and ache that the poet feels. किस तरीके का पेन, एक जो दर्द है वो पोएट फील कर रही है अपनी माँ के लिए। तो when the poet looks at her mother's face closely, she discovers that she has she has aged and her end is near. तो जैसे ही पोएट गाड़ी में बैठे बैठे अपनी माँ के फेस को देखती है, वो ये रियलाइज़ करती है कि उसकी मम्मी की जो एज है वो बहुत ज़्यादा हो गई है और उनका एंड is near, यानी किसी भी टाइम शायद इनकी डेथ हो सकती है। The feeling of her mother being old, needing care and help pains the poet as there is no one to look after her. तो ये जो फीलिंग है कि जो मेरी मदर है बहुत ओल्ड हो गई है, उसको केयर और हेल्प की ज़रूरत है कि कोई उसके साथ रहे, उसकी देखभाल करे, केयर करे, लेकिन कोई और है ही नहीं उनकी केयर करने के लिए। ये फीलिंग और ये सब कुछ देख के पोएट बहुत दुखी हो जाती है। She feels that her mother can die any moment and that when and that then she will lose her forever. तो उस अपनी मॉम के इतनी वीकनेस को और इतने उतरे हुए चेहरे को, रिंगल भरे चेहरे को देख के पोएट को लगता है कि वो इतनी वीक हो गई है कि इसकी किसी भी टाइम डेथ हो जाएगी और मैं अपनी माँ से हमेशा के लिए बिछड़ जाऊंगी। Her childhood fear of losing her mother, which was then timely but now will be forever and comes back to her. तो जो बचपन में अपनी माँ से शायद वो कभी बिछड़ी होंगी एंड वो जो डर बिछड़ने का था वो फिर से एयरपोर्ट पे खड़े होकर उनके सामने आ रहा था कि मेरी मॉम की डेथ हो जाएगी, मैं फिर से हमेशा के लिए उससे बिछड़ जाऊंगी फॉर एवर के लिए। वो डर बार बार पोएट के पास आता है। तो इसी दर्द, इसी पेन और इसी एक को यहाँ पे पोएट का, पोएट के पेन को हम एक्सप्लेन करते हैं। Second question, why are the young trees described as sprinting? ये जो यंग ट्रीज हैं, जो पेड़ जो पेड़ हैं, जो ट्रीज हैं, जो विंडो के बाहर पोएटिस ने देखे, उनको स्प्रिंटिंग क्यों बोला गया, इसका मीनिंग क्या है? The young trees have been personified. ये जो यंग ट्रीज उनको पर्सोनिफाइड किया है, यानी इसमें क्या ऐड किया है, इसमें एक ह्यूमन क्वालिटी ऐड करी कि वो स्प्रिंट होके बाहर आ रही है। When looked at from the poet's moving car, they seem to be running past. जब पोएट की चलती हुई फास्ट मूविंग कार के बाहर आप देखते हो तो जो यंग ट्रेन है वो ऐसा लगता है पीछे की तरफ जल्दी जल्दी छूट रहे हैं। कभी तेज कार के आप बैठे हो और बाहर देखोगे तो आपको लगेगा जितनी भी चीज़ें पीछे की तरफ जल्दी जल्दी छूट रही हैं, तो उसी को स्प्रिंटिंग कहते हैं और ट्रीज को वही क्वालिटी दी गई है यहाँ पे। The poet found it to be strikingly opposite to her mother who looked as, as still as a dead body. तो पोएट को ये चीज़ बहुत कॉन्ट्रास्टिंग यानी ऑपोजिट लगती है, क्योंकि एक तरफ वो अपनी मॉम को देख रही है जो एक डेड बॉडी जैसे सो रही है मुंह खोलकर, और दूसरी तरफ वो यंग फ्रेश ट्रीज को देख रहे हैं जो स्पीड में पीछे छोड़ रहे हैं, छूट रहे हैं। तो वो मॉम का फेस और जो यंग ट्रीज स्प्रिंट हो रहे हैं दोनों काफ़ी ऑपोजिट थे पोएट के लिए।
Third question, why has the poet brought in the image of the merry children spilling out of their homes? तो पोएट ने ये मेरी चिल्ड्रन, मेरी चिल्ड्रन यानी कि जो ये हैप्पी चिल्ड्रन होते हैं, इसके बारे में हमें क्यों बताया कि वो अपने घरों के बाहर spilling out of their homes आ रहे हैं। स्पिलिंग यानी कि निकल निकल के अपने घर के बाहर आ रहे हैं। ये चीज़ उन्होंने क्यों बताई है पोएम में? The poet draws a comparison between what is travelling with her and what she can see outside. The poet दो चीज़ों में कंपेयर कर रहे हैं। एक चीज़ जो उनके साथ ट्रैवल कर रही है यानी कि जो कि उनकी मॉम जो उनके साथ ट्रैवल करके जा रही है एयरपोर्ट तक, और दूसरी चीज़ जो वो विंडो के बाहर देख रही है कि यंग बच्चे जो है अपने घरों से बाहर निकल निकल के आ रहे हैं, प्लेग्राउंड की तरफ जा रहे हैं खेलने के लिए। It's a comparison between life and death. ये बेसिकली लाइफ और डेथ के बीच में कंपेरिजन है, क्योंकि जो बच्चे हैं वो लाइफ है, फुल ऑफ लाइफ है, एनर्जी है, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। और दूसरी तरफ कौन है? उनकी माँ जो कि सो रही है और ऐसे सो रही है जैसे डेड बॉडी जैसी लग रही है और स्टिल है, बिल्कुल मूव नहीं कर रही। तो लाइफ और डेथ के बीच में बेसिकली कंपेरिजन है। Her mother is sleeping with mouth open like a dead body, while outside she can see children who are full of life, energetic and enthusiasm. So वही चीज़ जो मैंने अभी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करी। Fourth question, why has the mother been compared to the late winter's moon? जो पोएट की मॉम है उन्होंने उनको लेट विंटर्स मून से क्यों कंपेयर किया है? तो देखते हैं। Just as the late winter's moon is dull and lacks lustre, so is her mother at the end stage of her life. जैसे एक लेट विंटर का जो मून होता है बहुत डल होता है और उसमें कोई लस्टर यानी कोई शाइन नहीं होता, क्योंकि उसके ऊपर पूरा फॉग, पूरी धुंध आ जाती है विंटर सीजन में। एग्जैक्टली उसी तरह पोएट की मॉम का भी जो फेस है वो हो गया है इस तरीके से, क्योंकि उनकी लाइफ के वो एंड स्टेज पर है, बहुत डेड हो गई है, अपना ग्लो और अपना चार्म सब खो चुकी है। Also, as the late winter moon gets overshadowed by the fog in the sky, similarly her mother can get overshadowed by the death at any time. जैसे लेट विंटर मून के ऊपर फॉग यानी धुंध छा जाती, धुंधला हो जाता है, उसी तरह उनकी मॉम भी ओवरशैडो यानी उसके ऊपर किसकी छाया आ गई है, डेथ की, मौत की, यानी उनके ऊपर भी कभी भी डेथ आ सकती है। Both of them are nearing an end, one of the season and one of the life. Both कौन यानी मॉम एंड मून, दोनों किसी चीज के एंड पर आ रहे हैं। पहला जो मून है वो लेट विंटर्स मून है, यानी अब विंटर सीजन खत्म हो रहा है एंड इसके बाद अब समर सीजन स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि अब सन जो मून है वो बिल्कुल क्लियर दिखेगा समर सीजन में। तो वो कह रहे हैं कि जो मून है वो एंड पे आ रहा है सीजन के, यानी अपने सीजन खत्म करके अब समर वाले मून पे आएगा, और मॉम भी एंड पे आ रही है, लेकिन कौन से एंड पे, अपनी जिंदगी के एंड पे, यानी उनकी डेथ कभी भी हो सकती है।
Fifth question, what do you, uh, what do the parting words of the poet and her smile signify? जो पार्टिंग वर्ड्स यानी बिछड़ते वक्त जो पोएट ने अपनी माँ से वर्ड्स बोले और साथ में एक स्माइल करी, इन दोनों का क्या सिग्निफाई करा, यानी इन दोनों का क्या इम्पोर्टेंस है? क्योंकि एक बार में पोएट ने जाते वक्त क्या बोला था, पार्टिंग वर्ड्स यानी बिछड़ते वक्त उनके वर्ड्स क्या थे, सी you soon अम्मा, मैं फिर से तुम्हें मिलूंगी। और फिर वो स्माइल करी, और स्माइल का मतलब ये था एक उम्मीद कि मैं अपनी माँ को देख पाऊंगी, यानी इन दोनों चीज़ों का क्या मतलब है। The parting words of the poet show the positive attitude. तो पार्टिंग वर्ड्स क्या थे, सी you soon अम्मा, मैं तुमसे फिर मिलूंगी माँ। ये एक पॉजिटिव एटीट्यूड शो कर रहा है पोएट का कि वो पॉजिटिव है और ये नेगेटिव थॉट्स अपने माइंड में नहीं ला रही और सोच रही कि मैं अपनी माँ से आऊंगी और बिल्कुल मिलूंगी। She overcomes her pain and fear. फिर वो अपना पेन और जो फेयर, जो डर, डर है दिल में माँ को खोने का, उससे थोड़ा अपने आप को ओवरकम करती है। अश्योर्स हरसेल्फ, अपने आप को अश्योरेंस देती है, यानी समझाती है अपने आप को, and her mother that they would meet again, और अपनी मदर को भी बोलती है कि हम फिर से मिलेंगे, see you soon. She is being very brave, और फिर वो बहुत ब्रेव फील कर रही है, which is indicated by the use of repetition in the poem, smile and smile and smile. तो वो ब्रेव फील कर रही है अपने आप को, स्माइल कर रही है, यानी दिल में दर्द है और फेस पे एक स्माइल है, यानी वो सोचो कितनी ब्रेव है कि अंदर से डर रही है अपने माँ को खोने का और फेस पे ब्रेवली बहादुरी से स्माइल कर रही है और अपनी मॉम को पॉजिटिव एटीट्यूड से बोल रही है सी you soon अम्मा, मैं तुमसे फिर मिलूंगी। उम्मीद है उसे कि मेरी मॉम की डेथ नहीं होगी, मैं आऊंगी और अपनी माँ को मिलूंगी। और इसीलिए बार बार वो स्माइल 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 कर रही है और इसी से समझ में आ रहा है कि वो कितनी ब्रेव है। अंदर डर एंड फियर की फीलिंग है, डर की और, अ, मतलब इनसिक्योरिटी, और फेस पे ब्रेव स्माइल है और उम्मीद है कि मैं अपनी माँ से ज़रूर मिलूंगी। So children, with this we come to an end of this session, जिसमें हमने summary अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेनेशन किया हमने और हमने सारे important, uh, comprehension question and answers समझे। I hope आपको सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और अगर नहीं आया तो आप फिर से मेरी वीडियोस को रिविजिट कर से, कर सकते हैं और समझेंगे। एंड अगर आपको मेरी वीडियोस यूट्यूब पे नहीं मिल रही तो एक छोटा सा प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल गूगल पे जाना है और हमारी वेबसाइट का नाम डालना है जो कि है magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही आप हमारी वेबसाइट का नाम डालेंगे इस, ऐसे एक पेज आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पे सारी क्लासेस दी हुई हैं, class 12th, 11th, 10th, 9th, 8th, और हर क्लास में सारे जो सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं और जो भी टीचर्स उन सब्जेक्ट को पढ़ाती हैं उनका डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया है। फॉर एग्जाम्पल मुझे क्लास 11th की English देखनी है तो मैं क्लास 11th पे क्लिक करूंगी और जब मैं क्लिक करूंगी तो इस तरीके से मेरे सामने एक पेज आ जाएगा जिसमें सारे टीचर्स जो English पढ़ाते हैं और जो सारे subjects geography, political science, maths, biology, जो भी सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं वो सब सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पे English है जो कि मैं पढ़ाती हूँ, आप इस पर क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स और सारे list of chapters and poems आ जाएंगे जिसमें डिटेल्ड इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, Summary, question and answer सब कुछ एक्सप्लेन कर हुआ है यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल मुझे first chapter portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है तो मैं उस पर क्लिक करूंगी। तो जब मैं क्लिक करूंगी तो मेरा वीडियो इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगा और आप देख सकते हैं पूरा वीडियो का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। इसी तरीके से आप class 12 के लिए भी कर सकते हैं और अपनी English की मेरी वीडियोस पे जा सकते हैं। तो I hope आपको अब समझ में आ गया होगा कि कैसे इजीली आपको वेबसाइट पे पहुंचना है। तब तक के लिए children, bye bye and take care.